जय हिंद साथियों, स्वागत है आपको हमारे चैनल Pcs Darpan पे। आज का जो सेशन देख रहे हैं दोस्तों, रुक्मणी पब्लिकेशन का लेके आए हैं, वॉल्यूम टू है, ललित नारायण मिथिला विश्वविद्यालय द्वारा आयोजित जो किया जाता है Bihar B.ED राज्य स्तरीय संयुक्त प्रवेश परीक्षा 2024 होने वाली जो है द्विवर्षीय सत्र 2024 से 26 तक के लिए अति महत्वपूर्ण होने वाला है यह सेशन। तो आइए इस सेशन को सीईटी बीएड 2024 के लिए test series and question bank ये दोनों है इसमें दोस्तों, है ना। तो इसे हम लोग करने वाले हैं, जिसमें आप देख रहे हैं कि नौ टेस्ट सीरीज है जबकि छः जो है प्रीवियस ईयर सॉल्व पेपर है 2018 से लेकर 2023 तक का, विथ फुल डिस्कशन भी करेंगे हम लोग। टोटल पंद्रह सेट होने वाली है। तो आइए इस सेशन को स्टार्ट करते हैं। आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि नेक्स्ट टाइम वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचेगी। तो आज की जो सेशन होने वाली दोस्तों टेस्ट सीरीज में नहीं बल्कि प्रीवियस ईयर में हम लोग करेंगे, क्योंकि सबसे पहले प्रीवियस ईयर को देखेंगे ताकि किस तौर पर हमारा पिछले साल में पूछा गया था क्वेश्चन। तो देखिए आज जो होने वाली हम लोग का Bihar B.ED Bihar B.ED 2018 में पूछे गए पहला प्रश्न करने वाले हम लोग, जिसमें टोटल 120 क्वेश्चन रहेंगी। तो आइए इस सेशन को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि अपना स्कोर क्या रहता है। चलिए स्टार्ट किया जाए। और जो भी बीएड एंट्रेंस के लिए एग्जाम का तैयारी करते हैं उसे इस चैनल का नाम जरूर बताइए और शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा। चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग इस सेशन को। तो देख रहे हैं प्रीवियस ईयर सॉल्व पेपर पे आ चुके हैं हम लोग Bihar CET B.Ed exam 2018 का प्रश्न देखते हैं। पहला सेक्शन इसमें आता है हम लोग का जनरल इंग्लिश कंप्रीहेंशन। तो आइए इस सेशन को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि इसमें पहला प्रश्न क्या बनता है। देखिए पहला सेक्शन में हम लोग का जनरल इंग्लिश कंप्रीहेंशन बनता है। यहाँ पे दिया हुआ डायरेक्शन कि एक से लेकर दस तक इस क्वेश्चन से बनेंगे, एक से क्वेश्चन से लेकर दस तक इस हमारे पैसेज से बनने वाले हैं। तो इस पैसेज को केयरफुली पढ़ना होगा और इस इससे रिलेटेड दस क्वेश्चन जो है हमें सॉल्व करने को मिलेंगे। तो आइए इस सेशन को स्टार्ट किया जाए। तो हम लोग सीधे क्वेश्चन को डील करते हैं, ठीक है, क्योंकि ये पैसेज आप खुद पढ़िएगा, इसे पॉज करके। चलिए हम लोग सीधे क्वेश्चन को डील करते हैं। देखिए पहला प्रश्न इसमें क्या बना है। क्वेश्चन बना है कि in dash as you took so many bright flowering young man, young man dash bright must nearly mean. Answer क्या बनेगा यहाँ पे? आंसर आपका वाइब बनेगा, राइट आंसर बनेगा आपका option C. So many bright flowering young man, इन शब्द समूह में जो है ब्राइट का वाइब मतलब सजीव और सुस्पष्ट के अर्थ में किया गया है ना, तो आंसर बनेगा हमारा सी। नेक्स्ट प्रश्न देखें, in this passage the speaker's attitude towards Donny is primarily one of dash. Answer बताइएगा। आंसर बनेगा आपका मॉडफुली इलियोजी। आंसर बनेगा राइट आंसर ऑप्शन ए बनेगा।
यहाँ पे पैसेज के लेखक का जो डॉनी के प्रति एटीट्यूड को मॉर्निफुल एल्यूज कहा जा सकता है, इसके लिए लेखक के प्रति दुख भी व्यक्त कर रहा है और संवेदना भी, है ना। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। The speaker's attitude toward blowing can best the described as. Answer क्या बनेगा हमारा? आंसर बनेगा रिस्पेक्ट। राइट आंसर क्या बनेगा? ऑप्शन बी रिस्पेक्ट होगा यहाँ पे। ब्लोइंग के प्रति स्पीकर का एटीट्यूड क्या है? रिस्पेक्ट का है। नेक्स्ट देखें, in context the tone of in your wisdom Lord you took him as you took so many bright following young men at Kesang at Languedoc at Hills 364 is best described as. Answer इसमें क्या बनेगा? आंसर बनेगा हमारा right answer option A impenitent. Answer बनेगा ए। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं हम। The speaker's tone in the last two sentence is best describe as. Answer क्या बनेगा? आंसर बनेगा हमारा right answer D solemn. Answer D बनेगा। सोलेन इसका मतलब होता है क्या दोस्तों? अति गंभीर यानी प्रसन्न वदन। नेक्स्ट प्रश्न देखें, in he was he was man who lived who loved the outdoors dash and blowing dash blowing is. Answer बनेगा अ नाउन है यहाँ पे, राइट आंसर बनेगा बी अ नाउन। नेक्स्ट प्रश्न देखें, नेक्स्ट हमारा in to the bosom of the Pacific Ocean bosom most nearly mean. Answer क्या बनेगा? विजम का अर्थ होता क्या है दोस्तों? वोसम का अर्थ होता है यहाँ पे छाती, मतलब विशेषतः स्त्रियों का वक्षस्थल। तो आंसर क्या बनेगा? चेस्ट। राइट आंसर ए बनेगा। नेक्स्ट देखें, the reference to Kesang at Languedoc at hill 364 suggests. Answer क्या बनेगा? आंसर आपका राइट आंसर डी बनेगा। The speaker also lost friends at these places. Answer right answer यहाँ पे डी बनेगा। नेक्स्ट प्रश्न देखें, Lord refers to dash. Lord refers to dash. Answer बनेगा द गॉड। आंसर बनेगा राइट आंसर सी। नेक्स्ट देखें, Donny was a good bowler and a good man is a dash. Answer बनेगा हमारा कॉम्प्लेक्स सेंटेंस। राइट आंसर बनेगा बी। कॉम्प्लेक्स सेंटेंस होता क्या है? तो कॉम्प्लेक्स सेंटेंस समझिए, इसे बोलते हैं is a sentence with one independent clause and at least one dependent clause, मतलब एक इंडिपेंडेंट क्लॉज होता है, एक डिपेंडेंट क्लॉज होता है, उसे को हम लोग क्या कहते हैं, कॉम्प्लेक्स सेंटेंस बोलते हैं। चलिए अब ये प्रश्न खत्म होती है, अब आती है एक और पैसेज, ठीक है। इसे भी क्लियर केयरफुली पढ़ना है इस पैसेज को, और आपको 11 टू 15 तक ये क्वेश्चन सॉल्व होने वाली इस पैसेज को पढ़ने के बाद। तो इसे, इस पैसेज को भी आप क्लियरफुली पढ़िए और देखिए इसे पॉज करके, ठीक है। चलिए हम लोग सीधे क्वेश्चन को डील करते हैं क्योंकि पैसेज कुछ ज़्यादा बड़ी है, ठीक है ना। आप इसे पॉज करके ज़रूर पढ़िएगा। देखिए यहाँ पे प्रश्न हमारा क्या बनता है, इसमें प्रश्न हमारा है Ursula's quote so much for true love primarily suggests that. Answer क्या बनेगी? आंसर बनेगी right answer B, she is mocking true love. Answer बनेगा B, she is mocking true love. Next प्रश्न देखें, the author main point in the passage is that. Answer बताइएगा क्या बनेगा? तो आंसर बनेगा हम लोग का right answer option D, the little marriage teaches children. Answer बनेगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट है हमारा प्रश्न, why does the author use parenthesis around the comment. Answer क्या बनेगा? Something that many seem to think she is lacking. Answer क्या बनेगा? आंसर बनेगा हमारा right answer option A, to indicate a side comment to the reader. Answer A बनेगा। नेक्स्ट हमारा प्रश्न है, Ariel's father is called a specialist because he, he oppose Ariel's love based only one Eric being human. Answer बनेगा right answer option B. Next देखें, which of the following would best illustrate the assertion made in line Disney is encouraging children to question preconceived ideas that we many have against a certain group. Answer क्या बनेगी? तो राइट आंसर बनेगा option D, a move that documents the travels of a rock band. Answer बनेगा right answer option D. Next आता है हमारा सेक्शन, सेक्शन 2। इस सेक्शन का नाम है सामान्य हिंदी। तो आइए सामान्य हिंदी को भी देखा जाए, क्या इसमें प्रश्न बना है। पहला प्रश्न क्या है, देशभक्त किस तत्पुरुष का उदाहरण है? देशभक्त किस तत्पुरुष का उदाहरण है? तो आंसर क्या बनेगा? आंसर आपका बन जाएगा संबंधन। संबंधन तत्पुरुष का उदाहरण है। समास किसे कहते हैं आपको पता होगा, दो या दो से अधिक शब्द या पदों को मिलकर उनके बीच आई विभक्ति चिन्ह को छोड़कर नया शब्द बनाने की प्रक्रिया को ही समास कहते हैं। गंगा का जल गंगा जल बोलते हैं ना, अगला आते हैं, और सभी तत्पुरुष आपको याद होंगे ही समास, जैसे कर्म तत्पुरुष है ना, करण तत्पुरुष, संपदान तत्पुरुष, आपादान, संबंध, अधिकरण। देखिए अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं, पवन में कौन सी संधि है, ये हमें बताना है। पवन में कौन सा संधि है? तो आंसर आपकी क्या बनेगी? राइट आंसर ऑप्शन डी अयादि संधि है ना। राइट आंसर क्या बनेगी? ऑप्शन डी अयादि संधि। इसका संधि क्या बनेगा दोस्तों? तो इसका संधि बनेगा प, पो जोड़ ऑन, पो जोड़ अन, है ना, ये इसकी संधि विच्छेद होगी। अगला देखिए, आच्छादन का संधि विच्छेद हमें बताना है। आच्छादन का संधि विच्छेद क्या होगा दोस्तों? तो आंसर बनेगा राइट आंसर ऑप्शन ए आज और छादन। राइट आंसर क्या बनेगा? आज और छादन। राइट आंसर ए हो जाएगा यहाँ पे। नेक्स्ट है हमारा प्रश्न, सरह जोड़ ज का संधि रूप बताना है, क्या बनेगा इससे? इससे बनेगा सरोज। राइट आंसर इसका बनेगा ऑप्शन बी सरोज बनेगा। अगला प्रश्न देखें, नेक्स्ट हमारा बोल रहा है क्या, नमस्ते का संधि विच्छेद बताना है। नमस्ते का संधि विच्छेद क्या होगा? तो आंसर बनेगा राइट आंसर बी नमः जोड़ते। राइट आंसर बनेगा नमः जोड़ते। वह कौन सा समास है जिसका पहला पद संख्यावाची है? कौन सा है दोस्तों? तो आंसर बनेगा द्विगु। राइट आंसर बनेगा ऑप्शन सी द्विगु। अगला प्रश्न देखिए, वह कौन सा समास है जिसका पूर्व पद विशेषण होता है? कौन सा समास है? तो आंसर बनेगा कर्मधारय समास। राइट आंसर बनेगा बी कर्मधारय समास है जिसका पूर्व पद क्या होता है? विशेषण होता है। जैसे कमल के समान नयन यानी कमल नयन। नेक्स्ट है हमारा प्रश्न देखें, कौन सा शब्द जो है द्विगु समास का उदाहरण है? द्विगु समास का उदाहरण कौन है बताइए? आंसर बनेगा राइट आंसर डी सप्ताह। द्विगु शब्द, सप्ताह शब्द जो है द्विगु समास का उदाहरण है क्योंकि इसमें संख्यावाचक विशेषण का बोध हो रहा है। अगला प्रश्न देखें, निम्नलिखित विकल्पों में से कानन के पर्यायवाची शब्द का आपको चयन करना है। कानन का पर्यायवाची शब्द वन होता है, आंसर बनेगा बी वन। अगला प्रश्न देखें, कानन का अन्य भी पर्यायवाची शब्द होता है, वो होता है क्या? तो विपिन होता है, है ना, वन होता है, जंगल होता है। अगला प्रश्न देखें, किसी शब्द के पूर्व भाग में जुड़कर जो नया शब्द बन-, बनता है उसे क्या कहते हैं? उसे क्या कहेंगे दोस्तों? उसे कहेंगे उपसर्ग। आंसर बनेगा राइट आंसर डी उपसर्ग उसे कहेंगे, जैसे अति जोरंत, अत्यंत। अगला प्रश्न क्या है कि किसी शब्द के पूर्व भाग में जुड़कर जो नया शब्द बनता है उसे क्या कहते हैं? उसे हम लोग कहते हैं उपसर्ग बोलते हैं। जैसे अति जोरंत, अत्यंत, है ना, स्वजोड़ तंत्र, स्वतंत्र।
नेक्स्ट प्रश्न देखिए, सफाई में कौन सा प्रत्यय है? बताना है आपको, सफाई में कौन सा प्रत्यय है? आंसर बनेगा आई। आंसर क्या बनेगा? आई इसमें प्रत्यय है सफाई में। जो शब्द पीछे लगकर उसका अर्थ में विशेष बदलाव लाते हैं उसे ही हम लोग क्या बोलते हैं? प्रत्यय बोलते हैं। अगला प्रश्न देखें, श्रृंगार रस का अस्थायी भाव बताना है आपको। श्रृंगार रस का अस्थायी भाव क्या है? तो आंसर बनेगा डी, रति। रति इसकी अस्थायी भाव है। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, चौपाई के प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएं होती हैं? चौपाई के प्रत्येक चरण में कितनी मात्रा होती है? तो आंसर बनेगा राइट आंसर ए, सोलह मात्राएं होती हैं। आंसर ए बनेगा। नेक्स्ट देखें, अंबर पनघट में डूबो रही तारा तट ऊषा नागरी में कौन सी अलंकार है? अंबर पनघट में डूबो रही तारा घट ऊषा नागरी में कौन सी अलंकार है? तो आंसर बनेगा आपका ऑप्शन ए, रूपक अलंकार है, है ना। आंसर क्या बनेगा हमारा? रूपक अलंकार। चौपाई के प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएं होती है? इसमें मात्राएं टोटल होती हैं सोलह होती हैं। अगला है, निम्नलिखित लोकोक्तियों के सही अर्थ का हमें चयन करना है। क्या है लोकोक्तियाँ? काठ की हांडी बार बार नहीं चढ़ती, काठ की हांडी बार बार नहीं चढ़ती। तो आंसर क्या बनेगा? आंसर हमारा सी बनेगा। छल कपट का व्यवहार हमेशा नहीं चलता, आंसर सी हो जाएगा। अगला देखें, नेक्स्ट हमारा सेक्शन क्या आता है? खंड दो जो तीसरा है वो तार्किक एवं विश्लेषणात्मक तर्क शक्ति है। तो आइए क्वेश्चन नंबर इकतीस से लेकर चौंतीस तक हम लोग इससे प्रश्न को पढ़ के बनाएंगे। तो यहाँ पे छह लोग के बारे में बताया गया है, ठीक है। ये छह लोग कौन कौन है? A B C D E F तक है, ने जो है वाद विवाद में भाग लेते हैं ना। छह में से दो महिला हैं, ठीक है। ई एवं उनकी अविवाहित बहन इस वर्ष के जो है वाद विवाद में नए सदस्य थी। डी के पति जो पिछले वर्ष के विजेता थे एवं इस वर्ष के उपविजेता थे, इस वर्ष के वाद विवाद में भाग ले रहे थे। ए एवं सी पिछले वर्ष में उपविजेता थे। इस वर्ष के विजेता न तो पिछले वर्ष के विजेता हैं और न ही नए सदस्य हैं। अपरिहार्य कारण से बी ने बीच में ही वाद विवाद छोड़ दिया और वाद विवाद के अंत में सी को ए से अधिक लेकिन ई एवं एफ से कम अंक मिले। तो उपयुक्त सूचना के आधार पर जो है निम्नलिखित प्रश्नों का हमें उत्तर देना है। तो देखिए पहला प्रश्न इसमें क्या बनता है, इस वर्ष के जो है वाद विवाद के विजेता कौन है, ये हमें बताना है। तो देखिए इसके लिए तो आपको एक टेबल बनाना होगा कि पहले एक व्यक्ति लिखना होगा, ठीक है। देखिए जैसे मैं एक छोटा सा आपको रूप बता देता हूँ, यहाँ पे जैसे आप यहाँ पे व्यक्ति लिखना होगा, ठीक है। दूसरे में यहाँ पे लिखना होगा कि ये नए हैं, ठीक है, और ये पुराने हैं।
ये लिखना होगा, नए पुराने सदस्य। और नेक्स्ट जो कॉलम बनेगा ये इसमें बताना होगा कि आपका जो जेंडर क्या है, ठीक है, मेल फीमेल बताना है। और इसमें बताना है कि प्रीवियस ईयर के विजेता उप विजेता के बारे में बताना है, ठीक है। और लास्ट जो हमारा कॉलम बनने वाला है ये बताना है कि प्रेजेंट में, प्रेजेंट वर्ष के जो हैं कौन छूट गए हैं, कौन विजेता बने हैं, कौन बीच में है, उसके बारे में बनाना है। तो आपको कितने कॉलम बनाना है, एक दो तीन चार एक पाँच, इस पाँच कॉलम से बनने वाले हैं प्रश्न, है ना। और इसको तो पता ही कितने जितने कैंडिडेट होंगे, ए बी सी, मतलब छः कैंडिडेट है, छः कैंडिडेट का बनाना होगा, है ना। तो देखिए इसके अकॉर्डिंग आपको बता दें इस वर्ष के वाद विवाद के विजेता कौन है, तो वाद विजेता, वाद विवाद के विजेता जो है इसके कौन है, तो आंसर बता दें आपको राइट आंसर इसका सी हो जाएगा, ऑप्शन सी होगा। नेक्स्ट प्रश्न देखिएगा, नेक्स्ट है हमारा डी का पति कौन है ये बताना है हमें, ठीक है। तो डी का पति इसमें आपको बताए दोस्तों, डी का पति कौन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी बनेगा यहाँ पे, है ना, बी होगा, डी का पति बी होगा, है ना। अगला देखें कि पिछले वर्ष के विजेता कौन था, पिछले वर्ष के विजेता कौन था दोस्तों, तो इसमें ऑप्शन बनेगा बी, पिछले वर्ष के विजेता बी था। ई की बहन कौन है, ई की बहन कौन है दोस्तों, तो आंसर क्या बनेगा, आंसर आपका बनेगा option number C, right answer हो जाएगा, ऑप्शन यहाँ पे सी बनेगा, है ना। अब लुप्त संख्या को खोजें, लुप्त संख्या के हमें खोजना है, तो देखिए लुप्त संख्या को खोजिएगा ना तो आंसर क्या बनेगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर आपका डी बनेगा यहाँ पे, राइट आंसर क्या बनेगा, ऑप्शन डी बनेगा, लुप्त संख्या को खोजे, आंसर आपका डी बन जाएगा इसमें, है ना। फिफ्टी फोर आने वाला है, जैसे इसमें सेवेंटी एट, इसमें सिक्सटी फाइव, तो इसमें आएंगे आपके फिफ्टी फोर आएंगे, ठीक है। तो ये आएंगे कैसे दोस्तों, देखिए आपको बता देते हैं, जैसे ये दो का होल स्क्वायर करिए, चार का होल स्क्वायर करिए, सात का होल स्क्वायर और तीन का, इस सभी को ऐड करिएगा तो आपको सेवेंटी एट। वैसा ही यहाँ पे भी करना आपको, ये इसके चार, इसके नौ, इसके सोलह, इसके पच्चीस, इस सभी को ऐड करिएगा तो आपको आ जाएंगे फिफ्टी फोर, है ना। नेक्स्ट प्रश्न देखें, इकतीस से लेकर चौंतीस तक इसे सॉल्व करना है। देखिए निम्नलिखित प्रत्येक प्रश्नों में एक अपूर्ण संख्या की श्रृंखला दी गई है, तो रिक्त संख्या को पहचानना है। देखिए उनतीस से चौवन से एक सौ तीन से दो सौ से तीन सौ तिरानवे, तो अगली संख्या क्या आने वाली है, देखिए क्या संख्या आ रही है यहाँ से। देखिए उनतीस से चौवन यानी मल्टीपल टू माइनस फोर, ठीक है, मतलब दो से गुना करते हैं और चार घटाते हैं तो चौवन आ रही है। फिर इसमें भी दो से गुणा करते हैं और पाँच घटा रहे हैं, फिर इसमें भी दो से गुणा कर रहे हैं छः घटा रहे हैं, फिर इसमें भी दो से गुणा कर रहे हैं सात घटा रहे हैं। तो अगली जो संख्या होगी इसमें दो से गुणा तो करेंगे लेकिन घटाएंगे क्या, आठ घटाएंगे, है ना। तो बस वही करना है, तो आपके पास आएंगे सेवन हंड्रेड एंड सेवेंटी एट। तो आंसर देखिए seven hundred and seventy eight, option number आपका डी बन रहा है। नेक्स्ट देखिए एक से आठ सत्ताईस से चौंसठ, तो अगली संख्या क्या आने वाली है। यहाँ पे तो पूरे दिख रहा है कि वन का क्यूब, टू का क्यूब, थ्री का क्यूब, फोर का, तो फाइव का, फाइव का वन ट्वेंटी फाइव, ऑप्शन बी बनेगा। देखिए अगला प्रश्न क्या बन रहा है कि दो से ग्यारह से अड़तीस से एक सौ उन्नीस, तो अगली संख्या क्या आने वाली है। देखिए दो से ग्यारह का अंतर कितना है, नौ का, ग्यारह से अड़तीस का अंतर सत्ताईस का, और सैंतीस से अड़तीस से एक सौ उन्नीस का अंतर इक्यासी है। तो आपने देखा कि नाइन का ये सब मल्टीपल है ना। तो नेक्स्ट जो आने वाली हमारी प्लस टू फोर्टी थ्री इसमें ऐड करने वाले, ठीक है। तो आइए इसे हम लोग सॉल्व करते हैं, क्योंकि यहाँ पे देखिएगा तो ये थ्री मल्टीपल्स, इसके भी थ्री मल्टीपल्स, तो इसका भी तो थ्री मल्टीपल्स चाहिए ना, तो इसलिए दो सौ तिरालीस यहाँ पे लिखे हम। दो सौ तिरालीस ऐड करते हैं एक सौ उन्नीस में, क्या आ रहा है देखते हैं, थ्री हंड्रेड एंड सिक्सटी टू आएगा। ऐड करिएगा तो आपको तो थ्री हंड्रेड एंड सिक्सटी टू कौन सा ऑप्शन नंबर है हमारा, देखिए ऑप्शन नंबर सी है, तो राइट आंसर सी बनेगा। नेक्स्ट देखिए चार से पंद्रह से सैंतीस सत्तर, तो अगली संख्या क्या आएगी, अगली दिया है वन सिक्सटी नाइन। तो देखिए चार से पंद्रह गया यानी ग्यारह बढ़ा है, इसमें बाईस बढ़ा है, इसमें तैंतीस, तो अगला संख्या चौवालीस बढ़ेगा, सत्तर में चौवालीस जोड़िए तो वन हंड्रेड एंड फोर्टीन, एक सौ चौदह, तो आंसर देखें एक सौ चौदह, right answer option D. Next देखें यदि इस बताना है कि कोड में लिखा गया है गर्ल को इतना लिखा गया तो फंड को क्या लिखेंगे, है ना। तो आइए देखते हैं हम लोग क्या लिखेंगे इसे। देखिए जी, जी आता है आपका सेवन पे, ठीक है ना, और इसको लिखा गया है डबल एच, आई को लिखा गया है डबल जे, यानी एक बढ़ा के उसे डबल किया गया है ना। इस सेवन पे होता है आठ को दो बार लिखा गया है, फिर आई नौ पे होता है दस को दो बार लिखा गया है, फिर आर अठारह पे होता है इसे पीछे कर दिया गया है, सत्रह को आपको दो बार लिखा गया है, एल बारह पे होता है और इसे दो एक्स्ट्रा बढ़ा के और दो बार लिखा गया है। तो आइए हम लोग लिखते हैं कि नेक्स्ट हमारा क्या बनने वाला है। तो यहाँ पे आप देखिएगा जैसे जी हमने बीच में लिख दिया, ठीक है, तो यहाँ पे जी से एच होगा, ठीक है, और एक यहाँ पे एच। तो जैसे हमने प्लस यहाँ पे एच, इसमें भी प्लस एच हो रहा है, बट I में भी हमारा क्या है प्लस ही हो रहा है, लेकिन आर को आप एक ले लेते हैं तो आर का देखें, आर का क्यू हो रहा है और क्यू, मतलब कि दोनों हो क्या रहा है, दोनों घट ही रहा है, है ना। तो यही कंडीशन हम लोग को लागू करना है कि ये इसमें तो आपको बता दिए जुट रहा है, इसमें भी जुट रहा है, लेकिन आर में घट रहा है और एल में तो दो घट, दो बढ़ रहा है, है ना। तो बस हमें भी यही करना है। पहला में, पहला में क्या करना है दोस्तों, हमें एक बढ़ाना, एफ ये छः पे होता है तो सात कौन होता है, जी, डबल जी वाला चाहिए, सबके पास है डबल जी, ठीक है, तो डबल जी हम लेते हैं। नेक्स्ट है हमारा ओ, ओ का हमें क्या करना है, बस एक बढ़ाना है। ओ पंद्रह पे होता है, सोलह पे आता है पी, तो ए में है, सी में है और डी में, तो ऐसे ही मेरा सी कैंसिल हो गया। चलिए पी पी लिखते हैं। नेक्स्ट आता है एन, एन को हमें क्या करना है दोस्तों, एन को एक घटाना है, जैसे यहाँ पे आर को एक घटाया है तो चौदह से एक घटाइएगा तो तेरह, तेरह पे क्या आता है, एम आता है, एम ए में है और बी में है, आपका डी भी कैंसिल हो गया। चले अब यहाँ पे हम लोग लिखते हैं डबल एम, अब हमें दो इसमें क्या करना है, इंक्रीज करना है, मतलब बढ़ाना है। तो डी चार पे होता है, चार दो छः, छः पे आता है एफ, तो डबल एफ किस में है, तो ऑप्शन नंबर बी, ए भी कट गया, तो आंसर बन गया हमारा option B right answer. Next प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा दूसरों से अलग है? कौन है दूसरे से अलग? तो देखिए कौन अलग इसमें, दूध से मक्खन, दबात स्याही, गन्ना चीनी, नारियल तेल। आंसर बनेगा आपका बी राइट आंसर, दवात स्याही। आंसर यहाँ पे, क्योंकि दूध से मक्खन, गन्ना से चीनी और नारियल से तेल बनता है, जबकि दवात से स्याही, दवात में स्याही रखी जाती है ना, तो दवात सही दूसरा से अलग है एक दूसरे से। नेक्स्ट देखिए, इसे इतना कोड में लिखा गया, इसको इतना लिखा गया, तो इसको बताना है कि क्या कोड बनेगा इसका। तो आइए इसको बताते हैं हम लोग क्या बनने वाला है। जैसे देखिए एम, एम का इसमें कहीं है बिल्कुल से ई थर्ड नंबर पे है ना, थर्ड नंबर पे सिक्स लिखा गया, सिक्स से स्टार्ट होना, तो सभी सिक्स से स्टार्ट है। वाई, वाई का नाइन, सिक्स के बाद जस्ट नाइन, तो इसमें तो है नहीं, तो ये काट दीजिए, ठीक है। अब ये बच गए हमारे पास तीन, इसके जस्ट बाद एस है, एस का क्या लिखा गया है सेवन, सेवन इसमें है लेकिन इसमें नहीं है, ठीक है, तो इसे भी काटिए सेवन। अब हमारे पास बच गए सी और डी, इसी दो में से कोई ऑप्शन आने वाले हैं। अब नेक्स्ट है हमारे पास एस हो गया, अब टी, टी की बारी, तो टी के लिए क्या लिया गया है दोस्तों, टी के लिए आपको आठ लिया गया है, तो आठ किसके पास है देखें कितने नंबर हमारे, फोर्थ नंबर पे, आठ फोर्थ नंबर पे इसमें भी है लेकिन इसमें नहीं है, तो आंसर इसे काटिए, आंसर हमारा बन गया ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट देखें, नेक्स्ट है कि निर्देश दिया गया है तिरालीस से लेकर पैंतालीस तक इसे सॉल्व होने वाला है। निम्नलिखित पैराग्राफ को पढ़े और प्रश्न का जवाब दे। ए और बी फुटबॉल एवं हॉकी खेलते हैं, सी एवं ई टेनिस एवं क्रिकेट खेलते हैं, ए एवं डी टेनिस एवं वॉलीबॉल खेलते हैं, बी एवं ई क्रिकेट खेलते हैं, सी एवं ई वॉलीबॉल खेलते हैं, सी एवं डी हॉकी खेलते हैं, डी एवं ई फुटबॉल एवं क्रिकेट खेलते हैं। तो देखिए प्रश्न क्या है हमारा, कौन जो है केवल टेनिस, क्रिकेट, वॉलीबॉल एवं हॉकी खेलता है, तो कौन खेलता है दोस्तों, तो आंसर आपके बनेंगे इसमें राइट आंसर ऑप्शन सी बन जाएंगे, है ना, ऑप्शन यहाँ पे सी बनेगा। नेक्स्ट देखिए, कौन जो है क्रिकेट नहीं खेलता है, क्रिकेट कौन नहीं खेलता है, तो आंसर बनेगा ऑप्शन ए वन, अन्यथा सभी क्रिकेट खेलते हैं। नेक्स्ट देखिए, कौन फुटबॉल, हॉकी एवं टेनिस, कौन जो है फुटबॉल, हॉकी एवं टेनिस खेलता है, तो कौन खेलता है, ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर ए बनेगा, डी खेलता है। अब निर्देश है कि छियालीस से लेकर अड़तालीस तक इसे सॉल्व करना है इससे, तो आइए इस से हम इंस्ट्रक्शन को पढ़ते हैं क्या है। देखिए इसमें निर्देश क्या दिया गया है कि ए बी सी डी एवं ई प्रत्येक के पास सात बॉल है, बी, बी दो बॉल ई को देता है जो एक बॉल ए को दे देता है।
सी तीन बॉल डी को देता है जो दो बॉल ए को देता है। ई तीन बॉल बी को देता है जो दो बॉल सी को दे देता है। बी पाँच बॉल डी को देता है। तो देखिए प्रश्न क्या है, सबसे अधिक बॉल अब किसके पास है? तो सबसे ज़्यादा किसके पास बॉल है दोस्तों? तो आंसर बनेगा हमारा ऑप्शन नंबर बी यानी डी के पास है। अब अगला प्रश्न देखिए कि ए के पास कितने बॉल हैं? ए के पास कितना बॉल है? तो ऑप्शन नंबर सी बनेगा दस है ए के पास। नेक्स्ट देखिए सी के पास कितनी बॉल है? तो आंसर बन, बनेगा ऑप्शन ए छः बॉल है ए के पास, सी के पास, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, नेक्स्ट हमारा फिर निर्देश इसमें दिया है कि 49 टू 52 आपको बनाना है इससे। तो प्रश्न हम लोग देखते हैं, एक परिवार में छह सदस्य M N O P Q R, O R की बहन है, एन आर की माँ की बहनोई है, पी एम के पिता है, आर पी का पोता है। तो परिवार में दो महिला हैं। परिवार में कितनी महिला हैं? दो महिलाएं हैं ना। तो आइए इसे हम लोग सॉल्व करते हैं। पहला बोला क्या गया है कि एम एवं क्यू की बेटी कौन है? एम एवं क्यू की बेटी कौन है? तो कौन है दोस्तों? देखिए कौन बन रही है इसमें, बना के हम लोग देखते हैं। तो आंसर नंबर हमारा बन रहा है ऑप्शन नंबर डी, ओ आ रही है यहाँ पे, एम और क्यू की बेटी। अगला देखिए आर की माँ कौन है? तो आर की माँ है इसमें ऑप्शन नंबर सी क्यू है। परिवार में कितनी पीढ़ियों के सदस्य हैं? तो कितने पीढ़ी के सदस्य हैं इसमें? तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे बनेगा बी, तीन पीढ़ियों के सदस्य हैं। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन कि परिवार में दो महिला सदस्य हैं, वो कौन कौन है? तो बताइए आंसर बनेगा ऑप्शन डी, ओ और क्यू है, है ना। लुप्त संख्या को हमें खोजना है। तो देखिए यहाँ पे थ्री का होल स्क्वायर करिए, दो का करिए, दो का और चार का, सभी को ऐड करिए तो आपको तैंतीस मिलेंगे, है ना। सेम यहाँ पे वही करना है आपको, तो सभी को ऐड करिएगा फिफ्टी फोर। तो आप यहाँ पे करिएगा छत्तीस प्लस पच्चीस प्लस सोलह प्लस नौ, तो कितने आ जाएंगे? सोलह नौ पच्चीस और पच्चीस पचास, और इसमें छत्तीस जोड़ दें तो कितना हो जाएगा एट्टी सिक्स। तो आंसर नंबर हमारा बनेगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट देखिए प्रश्न क्या बोल रहा है हमारा, तीन से सोलह सब बयालीस से इक्यासी से एक सौ तैंतीस, तो अगली संख्या क्या आने वाली है? तो आइए देखते हैं क्या आने वाली है अगली संख्या। देखिए इसमें हमारा थर्टीन प्लस हो रहा है, इसमें ट्वेंटी सिक्स, इसमें थर्टी नाइन, इसमें फिफ्टी टू, तो इसमें सिक्सटी फाइव, तो आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर सी वन नाइन्टी एट होगा। आंसर जो हमारा वन नाइन्टी एट आया है ये कैसे आया है दोस्तों? देखिए इसमें तेरह ऐड हो रहा है, इसमें छब्बीस, तो इसमें उनचालीस, तो इसमें बावन, तो इसमें पैंसठ ऐड कर देंगे, है ना। सभी में तेरह का गैप आ रहा है इसलिए हमने ऑप्शन सी लिया। अगला देखें कि जीरो से सात से छब्बीस से तिरसठ, तो अगली संख्या क्या आने वाली, फिर अगला है दो सौ पंद्रह। देखिए यहाँ से जीरो से सात यानी सात बढ़ रहा है, प्लस उन्नीस बढ़ रहा है, प्लस सैंतीस, प्लस इकसठ बढ़ाइए तो आपके पास क्या आ जाएंगे वन हंड्रेड एंड ट्वेंटी फोर आएंगे। मतलब इसमें आप देखिएगा ना कि सात से उन्नीस के बीच में बारह का गैप, फिर अगला देखें तो अठारह का गैप, फिर अगला चौबीस का गैप, तीस का गैप, यानी सब में छः छः हमारा गैप आ रहा है ना। तो इसलिए आंसर यहाँ पे क्या बनेगा ऑप्शन नंबर एक सौ चौबीस राइट आंसर ऑप्शन बी बनेगा। अगला हमारा जो सेक्शन आता है खंड, वो सामान्य जानकारी के बारे में है। तो देखिए सामान्य जानकारी में क्या प्रश्न बनता है कि एक नॉटिकल मील कितने किलोमीटर के बराबर होता है, कितने किलोमीटर के बराबर होगा दोस्तों? तो आंसर बनेगा हमारा one point one decimal eight five two kilometre के बराबर होगा, एक दशमलव आठ पाँच दो किलोमीटर के बराबर होगा एक नॉटिकल मील। और बता दें दोस्तों इससे जुड़े पॉइंट कि समुद्री दूरी को जो है नॉटिकल मील में मापा जाता है, ठीक है, नॉटिकल मील में समुद्री दूरी को मापा जाता है। समुद्री जहाज की गति जो है नॉट में पाई जाती है। एक नॉट बराबर होता है क्या दोस्तों? तो जीरो दशमलव five one four four metre per second होता है, ठीक है ना, एक नॉट बराबर। और समुद्र गहराई फैदम में मापी जाती है, ये भी याद रखें, समुद्र की गहराई फैदम में मापी जाती है। अगला देखिए, जहां तक सूर्य की दूरी का प्रश्न है, पृथ्वी किनके बीच में है? पृथ्वी किनके बीच में है दोस्तों? तो आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर बी बनेगा, शुक्र एवं मंगल के बीच में है। सूर्य से दूरी के क्रम में देखा जाए तो सबसे पहले शुक्र बुध पड़ता है, उसके बाद शुक्र, तब पृथ्वी पड़ता है, तब मंगल। तो इसलिए हमारा पृथ्वी जो है शुक्र और मंगल के बीच में है। और सूर्य के निकटतम ग्रह बुध और सबसे दूर ग्रह वरुण। सौरमंडल के सबसे छोटा एवं हल्का ग्रह कौन है? बुध है। 88 डे में चक्र लगा लेता है सूर्य का। और पृथ्वी को जीवांश ग्रह या नीला ग्रह भी कहते हैं हम लोग। अगला प्रश्न देखिए क्या है, निम्नलिखित में सबसे अधिक किसका जो है एटॉमिक नंबर है? किसका एटॉमिक नंबर है सबसे ज़्यादा? तो आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी हो जाएगा। डर्मेस्टियम क्या है? डर्म एस्टैटियम का सबसे ज़्यादा जो है एटॉमिक नंबर होता है। और इसका परमाणु संख्या कितना है? तो इसका परमाणु संख्या 110 है, है ना। हासियम का परमाणु संख्या कितना है? हासियम का इसका देखें तो 108 है। और मिट्रेनियम का कितना है? मिट्रेनियम का 109 है। और सिरबोजियम का कितना है दोस्तों? इसका है 106 है। तो इसलिए सबसे ज़्यादा किसका होगा? ऑप्शन सी का। नेक्स्ट देखिए, सामान्य स्थिति में पानी किस तापक्रम पर उबलता है? किस तापक्रम पे उबलेगा? तो आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर सी, 212 डिग्री फारेनहाइट पे उबलेगा। और 100 डिग्री सेल्सियस क्या है? डिग्री सेल्सियस है, ये हमारा डिग्री सेल्सियस 100 डिग्री पे उबलता है। या केल्विन में पूछा जाए तो 373 केल्विन पे, और रोमर में पूछा जाए तो 80 डिग्री रोमर पे होता है, ठीक है। नेक्स्ट है प्रश्न हमारा, सामान्य मानव शरीर का तापक्रम कितना होता है? कितना होता है? तो ऑप्शन नंबर बी बनेगा सैंतीस डिग्री सेल्सियस होता है, ऑप्शन नंबर बनेगा बी। अगला है, एक गैलन कितने लीटर के बराबर होता है? कितने लीटर के बराबर होता है? तो ऑप्शन बनेगा ऑप्शन ए तीन दशमलव सात आठ पाँच लीटर के बराबर होता है एक गैलन में।
अगला प्रश्न देखिए, और एक बैरल जो होता है एक सौ उनसठ लीटर के बराबर होता है, एक बैरल। अगला देखिए, दो गैमिट के विलय से एक कोशिकीय संरचना का निर्माण होता है, उसे क्या कहते हैं? उसे हम लोग कहते हैं जाइगोट। आंसर बनेगा सी, उसे कहते हैं जाइगोट। नर गैमिट मतलब शुक्राणु कहलाते हैं और मादा गैमिट क्या कहलाते हैं? अंडाणु कहलाता है, है ना। अगला प्रश्न देखें, संयुक्त राज्य अमेरिका के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? कौन थे प्रथम? तो आंसर बनेगा आंसर सी, जॉर्ज वाशिंगटन थे। आंसर क्या बनेगा? जॉर्ज वाशिंगटन प्रथम राष्ट्रपति थे। जॉर्ज वाशिंगटन के नेतृत्व में अमेरिका का स्वतंत्रता संग्राम जो हुआ था 1775 से लेकर तिरासी के बीच में था। और राष्ट्रपति जो है अब्राहम लिंकन, ये 1861 से पैंसठ ने दास प्रथा को अमेरिका से समाप्त किया था। तो ये दूसरे हमारे दूसरे संयुक्त राज्य अमेरिका के राष्ट्रपति थे अब्राहम लिंकन। पहले कौन थे? जॉर्ज वाशिंगटन थे, ठीक है। और जो 1861 से लेकर पैंसठ में अमेरिका का गृह युद्ध भी हुआ था, उस समय अब्राहम लिंकन ही राष्ट्रपति थे। प्रथम विश्व युद्ध के समय जो है वुड्रो विल्सन और द्वितीय विश्व युद्ध के समय एफ डी रूजवेल्ट अमेरिका के राष्ट्रपति थे। अगला प्रश्न है, भारत की आज़ादी के समय इंग्लैंड का प्रधानमंत्री कौन थे? तो कौन था ये? क्लीमेंट एटली थे। आंसर बनेगा बी, क्लीमेंट एटली प्रधानमंत्री थे। 20 फरवरी उन्नीस सौ सैंतालीस की घोषणा किया गया था और जून 1948 तक भारत को आज़ादी कर दिया गया है ना। स्वतंत्रता के समय ब्रिटेन का राजा कौन था? तो जॉर्ज सिक्स था। स्वतंत्रता के समय भारत में ब्रिटिश वायसराय लॉर्ड माउंटबेटन थे। स्वतंत्रता के समय कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष जे बी कृपलानी थे और द्वितीय विश्व युद्ध के समय विंस्टन चर्चिल ब्रिटेन के प्रधानमंत्री था। अगला है कि भारत के संविधान सभा का प्रथम अध्यक्ष कौन थे? भारत के संविधान सभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो आंसर बनेगा बी, डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा जी थे। आंसर बनेगा यहाँ पे बी। संविधान सभा का गठन कैबिनेट मिशन के प्रस्ताव पे हुआ था। भारतीय संविधान का प्रथम अध्यक्ष जो है सच्चिदानंद सिन्हा को वरिष्ठतम सदस्य होने के लिए इनको 9 दिसंबर उन्नीस सौ नाइनटीन फोर्टी सिक्स में इनको चुना गया था। संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष जो है 11 दिसंबर को, दो दिन बाद 1946 को किनको चुना गया? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को। संविधान सभा का अंतिम बैठक कब होता है? 24 जनवरी को होता है। 24 जनवरी 1950 को दो सौ चौरासी सदस्यों के हस्ताक्षर के साथ समाप्त होता है। अगला प्रश्न बनता है, म्यांमार की राजधानी कहाँ है? म्यांमार देश की राजधानी कहाँ पे है? तो आंसर बनेगा इसका सी, नेपीटाओ। आंसर बनेगा सी। और ये आज़ाद कब होता है दोस्तों? तो ये होता है 4 जनवरी 1948 को यह आज़ाद होता है, है ना, 4 जनवरी 1948 को। अगला प्रश्न है, राजतरंगिणी पुस्तक के लेखक कौन है? राजतरंगिणी पुस्तक के लेखक हैं एक कश्मीरी इतिहासकार है। आंसर यहाँ पे ए बनेगा।
राजतरंगिणी के लेखक कलहन है, कलहन, इसमें कश्मीर के बारे में वर्णन किया गया है। अगला है विश्व आर्द्रभूमि दिवस किस दिन मनाते हैं? विश्व आर्द्रभूमि दिवस कब मनाते हैं? तो आंसर बनेगा राइट आंसर ऑप्शन ए, तो दो फरवरी को मनाते हैं। अगला प्रश्न है, आपको बता दें कि रामसर सम्मेलन जो है 1971 में होता है ना। 1971 में ईरान की राजधानी रामसर में आर्द्र भूमि के निदान के लिए आयोजन किया गया था। और भारत जो है एक फरवरी उन्नीस सौ बेरासी को 1982 को रामसर कन्वेंशन के अनुबंध पर हस्ताक्षर किया। भारत में फरवरी 2024 तक 80 रामसर साइट्स हैं। 2024 तक कितने हैं? टोटल 80 हैं। भारत में फरवरी 2024 में सबसे अधिक रामसर साइट्स जो है किस राज्य में है? तो आपको बता दें इसमें है, किसमें है? तमिलनाडु में है। तमिलनाडु में कितना है? टोटल 16 है। 22 मार्च को विश्व पृथ्वी दिवस मनाते हैं और 22 मई को जैव विविधता के अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाते हैं, है ना। नेक्स्ट प्रश्न देखें कि भारत का राष्ट्रीय जलीय जंतु कौन सा है? जलीय जंतु कौन है बताइए। तो आंसर बनेगा इसका बी, गंगे डॉल्फिन है। ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी बनेगा। पाँच अक्टूबर 2009, पाँच अक्टूबर 2009, पाँच अक्टूबर 2009 को राष्ट्रीय जलीय जंतु घोषित किया गया। और राष्ट्रीय जलीय जीव का वैज्ञानिक नाम जो है प्लेटिनिस्टा गैंगेटिका घोषित किया गया है ना। और 18 मई 2010 को राष्ट्रीय जलीय जीव की अधिसूचना निकल गया। राष्ट्रीय धरोहर पशु हाथी को घोषित किया गया है और राष्ट्रीय नदी जो है गंगा नदी को घोषित किया गया है। नेक्स्ट है हमारा प्रश्न, विश्व पर्यावरण दिवस 2018 की विषय वस्तु क्या थी? तो देखिए ये प्रीवियस ईयर है तो ये करंट अफेयर आपको देखना नहीं, करंट अफेयर उस समय के देखना है जिस समय आप एग्जाम दे रहे हैं। तो 2024 में दे रहे हैं तो दो हज़ार कम से कम 23 को आपको पढ़ के रखना है। तो देखिए इसमें जो है विश्व पर्यावरण दिवस 18 के विषय वस्तु ये जान ही लीजिए एक तरह से, यह प्लास्टिक प्रदूषण को पराजित करो, है ना। इससे जुड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको बहुत इंपॉर्टेंट हो गए कि विश्व पर्यावरण दिवस आप हम लोग कब मनाते हैं? तो 5 जून को मनाते हैं, ठीक है। 5 जून 1974 से मनाया जाता है। कब से मनाया जाता है? 5 जून 1974 से मनाया जाता है। प्रथम विश्व जलवायु सम्मेलन कब हुआ था? तो 1972 में हुआ था। 1972 में होता है। कहाँ पे होता है? स्टॉकहोम में आयोजित होता है, है ना, स्टॉकहोम में। और विश्व पर्यावरण संरक्षण दिवस 26 नवंबर को मनाते हैं ना। विश्व पर्यावरण दिवस 2023 का थीम क्या है? Beat plastic pollution, beat plastic pollution है। नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं हम लोग। नेक्स्ट है हमारा क्या, प्रश्न बन रहा है हमारा कि जून 2018 में संयुक्त राष्ट्र के अगले अध्यक्ष के रूप में कौन चुने गए हैं? तो उस समय कौन चुने गए थे दोस्तों? उस समय तो ये चुने गए, ठीक है ना। अभी के लिए वर्तमान में कौन है? तो संयुक्त राष्ट्र महासभा के 78वें सत्र के अध्यक्ष जो है 2023 में त्रिनाद एवं टोबैगो, त्रिनाद एवं टोबैगो यहाँ पे लिख देते हैं दोस्तों, देखिए त्रिनाद, त्रिनाद और टोबैगो, टोबैगो, त्रिनाद एवं टोबैगो के जो राजनेता हैं उनका नाम क्या है? इनका नाम है डेनिस फ्रांसिस। क्या नाम है? Dennis Francis. Dennis Francis, इन्हीं को 78वें सत्र के अध्यक्ष यूएन को बनाया गया है। नेक्स्ट है, भारत में कितने जन्म दिवस पर जो है, किनके जन्म दिवस पर शिक्षा दिवस मनाते हैं? किनके जन्म दिवस पे मनाते हैं? तो डॉक्टर एस राधाकृष्णन के जन्म दिवस पे। आंसर बनेगा option C, doctor S Radhakrishnan Bharat के प्रथम दो कार्यकाल के लिए उपराष्ट्रपति और भारत के दूसरे राष्ट्रपति थे। राष्ट्रीय शिक्षा दिवस मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद के जन्म दिवस पे मनाते हैं। महाराष्ट्र सरकार ने 14 अप्रैल को डॉक्टर अंबेडकर के जयंत जो है जयंती दिवस को ज्ञान दिवस के रूप में मनाने का निर्णय लिया है। डॉक्टर अंबेडकर के जन्म दिवस को समानता दिवस के रूप में मनाते हैं 14 अप्रैल को। दुनिया का सबसे बड़ा दूरबीन किस देश में है? संयुक्त राज्य अमेरिका में है, ऑप्शन सी बनेगा। अमेरिका के नासा अंतरिक्ष एजेंसी ने 2021 में जेम्स वेब अंतरिक्ष दूरबीन लॉन्च किया। अगला हमारा इसमें रैंकिंग बताना है, तो ये आप नहीं देखिए क्योंकि 2018 का है, है ना। नेक्स्ट प्रश्न देखिए कि लोकसभा के अध्यक्ष को कौन चुनता है? लोकसभा के अध्यक्ष को कौन चुनता है दोस्तों? तो आंसर क्या बनेगा? राइट आंसर ए, लोकसभा के सदस्यगण ही चुनते हैं। आंसर बनेगा राइट आंसर ए। लोकसभा के अध्यक्ष पद का सृजन जो है किसमें होता है? तो अध्यक्ष पद का सृजन आर्टिकल 93 में अनुच्छेद 93 के अंतर्गत किया जाता है। नवगठित जो लोकसभा की प्रथम बैठक में प्रोटेम, प्रोटेम स्पीकर की नियुक्ति कौन करते हैं? तो वो करते हैं राष्ट्रपति करते हैं ना। और लोकसभा के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष को लोकसभा सदस्य के बहुमत के द्वारा चुना जाता है ना, और लोकसभा सदस्य द्वारा ही बहुमत द्वारा हटाया भी जा सकता है। अगला हमारा प्रश्न क्या है देखिए, मुक्त विश्वविद्यालय निम्न माध्यम से शिक्षा प्रदान करता है। मुक्त विश्वविद्यालय निम्न माध्यम से शिक्षा प्रदान करता है, तो आंसर बनेगा राइट आंसर ए, दूरस्थ माध्यम से। राइट आंसर यहाँ पे बनेगा ऑप्शन ए, दूरस्थ माध्यम से। भारतीय संसदीय अधिनियम के द्वारा नवंबर 1985 में इंदिरा गांधी खुला विश्वविद्यालय की स्थापना किया गया।
अगला प्रश्न हमारा कि आचार्य चाणक्य एक गुरुकुल के शिक्षक थे जो डैश में अवस्थित था। कहाँ पे अवस्थित था? तो तक्षशिला में। आंसर बनेगा ए, तक्षशिला। चाणक्य तक्षशिला विश्वविद्यालय से शिक्षा ग्रहण किए थे। चाणक्य ने चंद्रगुप्त मौर्य को इस विश्वविद्यालय में ही सभी आवश्यक शिक्षा उपलब्ध कराए थे। भारत का प्राचीनतम विश्वविद्यालय तक्षशिला विश्वविद्यालय था। भारत का नालंदा और विक्रमशिला विश्वविद्यालय भी अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा का महत्वपूर्ण केंद्र प्राचीन काल में था। कुमार गुप्त प्रथम ने नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किए थे। विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना कौन किए थे? धर्मपाल किए थे। अगला प्रश्न देखें, तीन भाषा सूत्र में क्या अंतर्निहित है? क्या अंतर्निहित है? तो आंसर बनेगा विद्यालयों में तीन भाषा की पढ़ाई होनी चाहिए। आंसर ए बनेगा यहाँ पे। नेक्स्ट हमारा प्रश्न है कि सफेद क्रांति से भारत किस मामले में स्वावलंबी हुआ है? किस मामले में स्वावलंबी हुआ? तो आंसर बनेगा राइट आंसर ए, दूध उत्पादन में। राइट आंसर बना ऑप्शन ए, श्वेत क्रांति से दूध उत्पादन में भारत में स्वावलंबी हुआ। श्वेत क्रांति ऑपरेशन फ्लड के माध्यम से भारत जो है दूध उत्पादन में यूएसओ को, यूएसए को पीछा छोड़कर सबसे बड़ा दूध उत्पादक देश बन गया है। श्वेत क्रांति के तीन चरण, यह ऑपरेशन फ्लड 1970 से शुरू किया गया। भारत में श्वेत क्रांति के जनक कौन है? डॉक्टर वर्गीज कुरियन है। अगला है हमारा मोंटेसरी का नाम किससे जुड़ा हुआ है? मोंटेसरी का नाम किससे जुड़ा हुआ है? तो आंसर बनेगा राइट आंसर है प्री स्कूल शिक्षा से जुड़ा हुआ है मोंटेसरी का नाम। अगला है जिला स्तरीय शिक्षण एवं प्रशिक्षण संस्थान मतलब डायट की स्थापना किसमें सुधार के लिए की गई है? किसमें सुधार के लिए किया गया है? प्रारंभिक शिक्षा में सुधार के लिए। तो आंसर बनेगा राइट आंसर ए। नई शिक्षा नीति 1986 के अनुशंसाओं के अनुपालन में प्रत्येक जिला में जिला शिक्षक एवं प्रशिक्षण संस्थान की स्थापना किया गया। अगला हमारा प्रश्न क्या बनता है देखें कि वैधानिक स्वभाव का क्या मतलब होता है। वैधानिक स्वभाव का मतलब होता है कि तर्क के साथ, तर्क के साथ निर्णय लेने का स्वभाव। आंसर बनेगा राइट आंसर ए। अगला देखिए, भारत की खोज नामक पुस्तक के रचयिता कौन है? भारत एक खोज, भारत की खोज नामक पुस्तक के रचयिता हैं जवाहरलाल नेहरू। आंसर बनेगा right answer option D. Hind Swaraj किस, किसके द्वारा लिखा गया है? महात्मा गांधी के द्वारा 1909 में। अगला देखिए, शिक्षा का अधिकार 2009 किस उम्र के बच्चे को मुफ्त एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिकार है? तो आंसर बता दें आपको, राइट आंसर बी होगा, 6 से 14 वर्ष के बच्चों के लिए है। ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी बनेगा।
बच्चों के शिक्षा के संदर्भ में भारतीय अनुच्छेद जो है इक्कीस के ए, पैंतालीस और इक्यावन के ए से संबंधित है। अनुच्छेद इक्कीस के ए में है छियासीवें संविधान संशोधन अधिनियम 2002 द्वारा 6 से 14 वर्ष के बच्चों को शिक्षा देना मौलिक अधिकार बन गया। और छियासीवें संविधान संशोधन 2002 में अनुच्छेद इक्यावन के एक में ग्यारहवें मौलिक कर्तव्य जोड़ा गया, जिस, जिससे 6 से 14 वर्ष के बच्चों को प्राथमिक और अनिवार्य शिक्षा देना अभिभावक मौलिक कर्तव्य कहा गया है ना। और तीसरा क्या है हमारा अनुच्छेद 45 में परिवर्तन किया गया कि जिसके अंतर्गत अब जो है जीरो से लेके छः वर्ष के बच्चों को उचित उचित जो देखभाल एवं शिक्षा देने का राज्य सरकार की दायित्व बन गया है। छियासीवें संविधान संशोधन में ही होता है 2002 में, 2022 में होता है यह छियासीवें संशोधन 2022 अनुच्छेद 45। अगला देखें कि मानव शरीर में जो है क्रोमोसोम की संख्या कितनी है। आंसर बनेगा आपका ऑप्शन सी छियालीस है। टोटल 22 जोड़े है ना, जिसमें एक जोड़ी लिंग गुणसूत्र या एलोसोसमस होता है। टोटल 23 जोड़ी होता है। अगला प्रश्न देखें कि हमारे संविधान का कौन सा भाग जो है मुक्त एवं अनिवार्य प्राथमिक शिक्षा का अधिकार प्रदान करता है। कौन प्रदान करता है? तो राज्य नीति निदेशक सिद्धांत। आंसर बनेगा बी। भारतीय संविधान के भाग तीन में अनुच्छेद 36 से लेकर इक्यावन के मध्य जो है नीति निदेशक तत्व का समावेश किया गया है। मूल संविधान में अनुच्छेद इक्यावन में यह प्रावधान किया गया है कि 6 से 14 के बालकों के प्राथमिक निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा राज्य सरकार उपलब्ध कराएगी। अगला हमारा प्रश्न क्या बनता है, देखिए कि संविधान के अनुच्छेद इक्यावन के ए में क्या है। इक्यावन के ए में क्या है दोस्तों? तो आंसर आपका बनेगा बी, नागरिकों का कर्तव्य है ना। इसमें क्या है, नागरिक का कर्तव्य। मूल संविधान में मौलिक कर्तव्य का प्रावधान नहीं दिया गया था है ना। स्वर्ण जो है स्वर्ण सिंह समिति के रिपोर्ट पर बयालीसवें संविधान संशोधन कब 1976 के द्वारा 10 मौलिक कर्तव्य जोड़ा गया। समिति ने 8 मौलिक कर्तव्य की सिफारिश की थी। मौलिक कर्तव्य रूस के संविधान से भारतीय संविधान में लिया गया है। मौलिक कर्तव्य संविधान के भाग, भाग कितने में है दोस्तों? तो यह भाग 4 में के ए में है, 4 के ए में है और इक्यावन के ए में पड़ता है। इक्यावन के ए अनुच्छेद वर्तमान में टोटल कितना है? ग्यारह। ग्यारहवा कौन है? तो शिक्षा है। अगला देखें, निम्नलिखित में कौन सा सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार प्रतिष्ठित व्यक्तियों को दिया जाता है? प्रतिष्ठित व्यक्तियों को दिया जाता है तो आंसर क्या बनेगा? राइट आंसर यहाँ पे सी बनेगा, भारत रत्न। आंसर सी बनेगा। भारत रत्न 2 जनवरी उन्नीस सौ चौवन को स्थापित किया जाता है और 1977 में जनता दल सरकार ने बंद कर दिया और फिर 1930 में पुनः कांग्रेस सरकार ने उसे शुरू कर दिया। भारत रत्न, पद्म भूषण, पद्म विभूषण, पद्म श्री और भारत का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार ये सब है। परमवीर चक्र भारत का जो है युद्धकालीन वीरता का सर्वोच्च पुरस्कार है। भारत का शांतिकालीन वीरता का सर्वोच्च पुरस्कार अशोक चक्र है। अगला हमारा प्रश्न बनता है क्या है कि बाल, विश्व बाल मजदूरी निषेध दिवस डैश को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? तो 12 जून को। आंसर बनेगा ए, 12 जून को मनाते हैं। बचपन बचाओ आंदोलन 1980 में कैलाश सत्यार्थी के द्वारा शुरू किया गया था। 22 जुलाई को झंडा दिवस मनाया जाता है और 22 मई को अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस और 22 अप्रैल को मानव अंतरिक्ष उड़ान का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाते हैं। किसने कहा था सिद्धांत, निदेशक सिद्धांत भविष्य में विधि निर्माण का आधार होना चाहिए? कौन कहे थे? तो आंसर बनेगा बी, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर बोले थे। आंसर बनेगा हमारा बी। अगला है, सर्व शिक्षा अभियान में डैश आयु के बच्चे को सम्मिलित किया जाता है। 6 से 14 वर्ष की बच्चे को। आंसर बनेगा बी। और सर्व शिक्षा अभियान शुरू कब किया गया था? तो यह शुरू किया गया था 2001 ईस्वी में शुरू किया गया था। इस शिक्षा का लक्ष्य लक्ष्य कब तक था? तो 2010 तक था, सभी बच्चे को शिक्षित करना। अगला देखिए, गांधी जी का चंपारण आंदोलन डैश के लिए था। किसके लिए था दोस्तों? तो आंसर क्या बनेगा? ऑप्शन डी, नीले मजदूर के समस्या, काठियावाड़ी की समस्या। आंसर यहाँ पे राइट आंसर डी होगा। 1916 में जब लखनऊ कांग्रेस अधिवेशन में बिहार के चंपारण क्षेत्र के किसान जो थे, नेता राजकुमार शुक्ल ने चंपारण के किसानों के समाधान के लिए आने का अनुरोध किया था गांधी जी को, और वही आते हैं अप्रैल 1917 में चंपारण सत्याग्रह होता है। गांधी के चंपारण सत्याग्रह भारत का प्रथम सत्याग्रह था उनका। अगला प्रश्न देखिए, डैश राज्य के साथ सबसे लंबा समुद्र तट है। किस राज्य के साथ है? तो गुजरात के साथ। आंसर ए बनेगा। भारत के नौ राज्य के साथ समुद्री तट रेखा जुड़ा हुआ है। गोवा है, केरल है, कर्नाटक है, महाराष्ट्र है, गुजरात है, पश्चिम बंगाल है, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु है। अगला देखिए, रक्त में अधिक मूत्रीय अम्ल डैश बीमारी का सूचक है। कौन सी बीमारी का सूचक है? गाउट। आंसर बनेगा यहाँ पे सी, गाउट बीमारी। इसमें हड्डियों की गांठ में जो है तीव्र दर्द होता है, तेज दर्द होता है। अत्यधिक यूरिया जो है अम्ल के शरीर में जमा होने से हड्डी अत्यधिक दर्द उत्पन्न देता है और इसे जो है थायराइड्स कहा जाता है। इसे क्या बोलते हैं? अर्थराइट्स बोलते हैं। अर्थराइट्स और थायराइड्स की कमी से गला में सूजन होता है। थायरॉक्सिन की कमी से गला में सूजन होता है, इसे गलकंठ भी कहते हैं हम लोग, है ना। अगला हमारा सूर्यास्त एवं सूर्योदय के समय सूर्य का लाल दिखना किसके कारण होता है बताइए। आंसर बनेगा ऑप्शन डी, प्रकीर्णन के कारण होता है यह।
किसके कारण होता है? प्रकीर्णन के कारण। नेक्स्ट देखिए, अगला हमारा जो सेक्शन बनता है ये क्या है? तो यह जो विद्यालयों में शिक्षा एवं ज्ञान का वातावरण। तो देखिए इसमें पहला प्रश्न क्या बनता है? सामाजिक विकास का एक अनिवार्य विषय है, क्या है? तो आंसर बनेगा सी, सामाजिक व्यवस्था एवं किसी के उद्देश्य की आंतरिक एकता। आंसर क्या बनेगा हमारा? ऑप्शन सी बनेगा। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं हम लोग, क्या है हमारा प्रश्न कि वर्ग कक्षा में अभिप्रेरण की चाबी डैश है। क्या है अभिप्रेरण की चाबी? आंसर बनेगा विषय सामग्री के अंतर्निहित लाभ। आंसर ए होगा। अगला प्रश्न है हमारा कि आधुनिक शिक्षा, आधुनिक शिक्षकों के अनुसार के अनुसार जो है अनुशासन डैश से संबंधित रखता है। किससे संबंधित रखता है? रचनात्मक एवं सकारात्मक व्यवहार को बढ़ाना, बढ़ाने का एक तरीका है। तो आंसर बनेगा हमारा बी राइट आंसर। अगला देखिए, शिक्षकों के किस गुण को छात्र सबसे अधिक पसंद करते हैं? किस गुण को पसंद करते हैं? तो आंसर बनेगा यहाँ पे बी, निष्पक्षता, निष्पक्षता। आंसर यहाँ पे बी बनेगा। नेक्स्ट है हमारा प्रश्न क्या है कि निम्नलिखित में कौन सीखने का परिणाम उत्पाद नहीं है? परिणाम उत्पाद कौन नहीं है? तो आंसर बनेगा ए, मनोवृत्ति इसमें नहीं है। आंसर ए बनेगा राइट आंसर। अगला प्रश्न देखिए, पढ़ने में सबसे अधिक संतोष का विषय डैश है, क्या है? तो आंसर बनेगा ए, समाज के प्रति सेवा भाव। आंसर ए बनेगा। अगला हमारा प्रश्न क्या है कि किस विधि से छात्र सबसे अधिक सीखते हैं? किस विधि से सबसे ज़्यादा छात्र सीखते हैं? तो आंसर बनेगा राइट आंसर डी, स्वयं करके। अगला प्रश्न देखें कि विद्यालय में सह पाठ्यक्रम गतिविधियों का मुख्य उद्देश्य डैश है, क्या है इसका उद्देश्य? तो आंसर बनेगा छात्रों के व्यक्तित्व में जो है सुसमायोजन का भाव प्राप्त करना। आंसर ए बनेगा। अगला है कक्षा शिक्षण के रुचि बरकरार रखने के लिए एक शिक्षक को क्या करना चाहिए? एक शिक्षक को व्यवहारिक जीवन से अधिक से अधिक उदाहरण। आंसर बी होगा। अगला प्रश्न देखें, दिव्यांग बच्चों के लिए शिक्षा अनिवार्य है क्योंकि, क्योंकि यह उनका मौलिक संवैधानिक अधिकार है। आंसर सी बनेगा। ब्रेल डैश पर आधारित है, ब्रेल बिंदुओं पर आधारित है। आंसर ए बनेगा। यह प्रणाली पहली बार कब शुरू किया गया था? अठारह सौ उनतीस में लुई ब्रेल के द्वारा विकसित और प्रस्तुत किया गया। सीखना डैश पर निर्भर करता है, सीखना किस पर निर्भर करता है? तो आंसर बनेगा प्रतिभा पर निर्भर करता है। आंसर ए बनेगा ऑप्शन नंबर। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, अगला हमारा प्रश्न है कि नए विषय या पाठ्य को विकसित करने के लिए शिक्षक को डैश आना चाहिए, विषय का सर्वज्ञ ज्ञान आना चाहिए, है ना। तो आंसर राइट आंसर ए बनेगा। अगला प्रश्न देखिए, विश्वविद्यालय क्या है, विद्यालय पाठ्यक्रम में विद्यालय पाठ्यक्रम के स्वरूप का डैश से सहमति होना चाहिए। किससे सहमति होना चाहिए? तो छात्रों की रुचि, परियोजना एवं उद्देश्य से होना चाहिए, परियोजना एवं उद्देश्य से, तो आंसर बी बनेगा। शिक्षकों का प्रथम उत्तरदायित्व डैश के प्रति है, किसके प्रति है? तो आंसर बनेगा बी, छात्र के प्रति है। नेक्स्ट है हमारा प्रश्न क्या है कि कक्षा में अनुशासन को बढ़ाने का डैश मुख्य लक्ष्य है, क्या लक्ष्य है दोस्तों? तो आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर डी, विद्यार्थियों में आत्म विद्यार्थियों में आत्म अनुशासन। आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर डी। अगला हमारा प्रश्न क्या है, विद्यालय शिक्षण के मूल्यांकन का चुनौतीपूर्ण आयाम डैश है, क्या है? तो आंसर बनेगा बी, प्रदर्शन की पर्याप्तता की जांच। आंसर बनेगा बी। अगला है, शिक्षक के लिए पाठ्य सामग्री का प्रभावशाली बनाने के लिए आवश्यक है। आंसर क्या बनेगा? आंसर हमारा बनेगा राइट आंसर ए, विद्यार्थियों के अनुभव से पाठ्य सामग्री को जोड़ना। आंसर बनेगा राइट आंसर ए। नेक्स्ट प्रश्न देखें, विद्यार्थी द्वारा विषय वस्तु से संबंधित प्रश्न पूछे जाने पर सामान्यतः शिक्षक डैश करे, क्या करे दोस्तों? तो आंसर बनेगा बच्चों की जिज्ञासा को संतुष्ट करने के लिए स्पष्ट उत्तर दे। आंसर ए बनेगा। अगला है, संख्या गलत पढ़ने वाले बच्चों को कौन सी दिव्यांगता हो सकती है? कौन सा हो सकता है? तो आंसर बनेगा बी, डिसलेक्सिया। डिसलेक्सिया हो सकता है। अगला प्रश्न देखें, अगला हमारा कि शिक्षण संस्थानों में अच्छा पदाधिकारी वह है जो अपने दृष्टिकोण से लचीला, सहयोग, निर्भर एवं व्यवहार में मानवीय स्पर्श रखता है। तो आंसर बनेगा सी हमारा। अगला है, विद्यमान ज्ञान के द्वारा निष्कर्ष निकालने में निम्नलिखित पद्धतियों में से कौन उपयुक्त है? कौन उपयुक्त है दोस्तों? तो आंसर बनेगा बी, डिक्टेटिव रीजनिंग विधि। आंसर बनेगा बी। अगला देखिए, वैज्ञानिक प्रक्रिया का चुनौतीपूर्ण आयाम क्या है? चुनौतीपूर्ण आयाम जो है परिकल्पना है। आंसर बनेगा बी, परिकल्पना। अगला देखें, शिक्षक के लिए छात्र का समान प्राथमिक रूप से आयोग शिक्षक के डैश से है, किससे है दोस्तों? तो आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर सी, व्यक्तिगत ईमानदारी एवं सद्भावना से है। आंसर क्या बनेगा? Option C. और लास्ट प्रश्न है हमारा, विचार निर्धारण के क्रम में निम्नलिखित में से पहले आएगा कौन? सबसे पहले आएगा तो अनुभव। आंसर बनेगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, अनुभव सबसे पहले आएगा।
तो आशा है दोस्तों यह वीडियो पसंद आया होगा। आप अपने दोस्तों में शेयर कीजिए जो भी बीएड के एंट्रेंस के लिए तैयारी करते हैं 2024 में। ये हम लोग ने समाप्त किया, फिर हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। जब तक के लिए धन्यवाद।